Hello everyone, welcome to Himanshu Ranjan Classes. I am Divyanshu Kumar Ranjan. Today I am coming with one of the important video for all of you. आज मैं आप लोगों के साथ United India Insurance Company Limited में vacancy आई थी अकाउंट्स फाइनेंस स्पेशलिस्ट का, उसका मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। Paper pattern, एक्सपेक्टेड सिलेबस और आपका एग्जाम कब कंडक्ट होने वाला है, यानी कि Exam date. तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। If you are preparing for the United India Company Limited, NMDC, Central Warehousing Corporation, OPTCL, course are available on my website himanshuranjanclasses.in and link are also given in the description box of this video. If you are not subscribe my channel, please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि फाइनेंस का पहला चैनल है जो आपके पास हर एक नोटिफिकेशन के साथ साथ आपके पास paper pattern, exam date, syllabus, question paper सारा चीज डिस्कस करता है आप लोग के साथ। तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके कोई भी फ्रेंड एग्जाम दे रहे होंगे तो उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए, उनको हेल्प होने वाला है इस वीडियो से। और आपको ये पीडीएफ चाहिए तो मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल और मेरा WhatsApp group पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और पूरा डिटेल में डिस्कस करते हैं क्या आप सिलेबस रहने वाला है, क्या आपका Paper pattern रहने वाला है, क्या आपका कब Exam date होने वाला है। तो फुली डिटेल में डिस्कस करते हैं। पोस्ट का नाम था अकाउंट्स फाइनेंस स्पेशलिस्ट। क्वालिफिकेशन मांगा गया था CMA, CA, BCom, MCom, experience nil था। टोटल पोस्ट 24 था। Salary 88,000 per month approximately था। Selection process CBT plus interview होने वाला है। पोस्टिंग आपको ऑल ओवर इंडिया होने वाला है। इंपॉर्टेंट डेट के बात करें तो इंपॉर्टेंट डेट आपको ऑनलाइन फॉर्म ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है 24 अगस्त 2023 से। लास्ट डेट है 14 सितंबर 2023। और एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड आपको 7 day prior to the actual date of online test बता दिया जाएगा थ्रू आपको मेल और एसएमएस के थ्रू। नहीं तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल और मेरा WhatsApp group में ज्वाइन हो जाइए हो जाइए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। Paper pattern की बात करें तो Paper pattern आपको 200 मार्क्स का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। एग्जाम का जो ड्यूरेशन होने वाला है 2 आवर्स होने वाला है, जिसमें आपको रीजनिंग पूछा जाएगा 25 मार्क्स का, यानी कि 25 क्वेश्चन रहेगा, 25 मार्क्स का। इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स का। Quantitative aptitude and computer literacy से आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन 25 रहेगा और मार्क्स 25 रहने वाला है, यानी कि 1 question 1 marks. General awareness with special reference to financial sector से बात करें तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन 25 रहने वाला है और मार्क्स आपका 25 रहने वाला है, यानी कि 1 क्वेश्चन 1 मार्क्स। जो नॉन टेक्निकल पोर्शन था उसमें से आपको 1 क्वेश्चन 1 मार्क्स रहने वाला है। जो नॉन टेक्निकल पोर्शन आपका 100 मार्क्स कंसीडर कर रहा है। बट हम बात करते हैं टेक्निकल सिलेबस का, तो टेक्निकल सिलेबस में आपका जो प्रोफेशनल नॉलेज का है, जो C A, C M A, M com, B com में जो पढ़े हैं उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 रहने वाला है और मार्क्स आपको 100 रहने वाला है, यानी कि इस क्वेश्चन 2 मार्क्स रहने वाला है। तो ये आपको सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। जो टेक्निकल सिलेबस यानी कि प्रोफेशनल सिलेबस से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपका सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, क्योंकि मोस्ट ऑफ कैंडिडेट जो सी ए, सी ए में बी कॉम, एम कॉम करते हैं उनको एक पोर्शन अच्छा नहीं होता है, इसी कारण एक पोर्शन में हाई स्कोर आप कर पाइएगा तो इसमें आप लो भी स्कोर करते हैं तो वो मैनेज हो जाएगा। तो आप जो 100 मार्क्स का है उसका प्रिपरेशन मेरा वेबसाइट Himanshu Ranjan Classes से कर सकते हैं, वहाँ पर Course ऑलरेडी अवेलेबल है, जिससे Course का डिटेल यहाँ पर भी हम भी मेंशन कर दिए हैं। जैसे कि Course में आपको 100 मार्क्स का मैं प्रिपरेशन करवाऊंगा, जिसमें आपको एमसीक्यू मिलेगा, वो ई बुक फॉर्मेट में रहने वाला है। 6000 प्लस एमसीक्यू है, वो हर एक सब्जेक्ट का हर एक चैप्टर का एमसीक्यू बनाया गया है। जैसे अकाउंट्स का अलग से बनाया गया है, जीएसटी का अलग से बनाया गया, इनकम टैक्स का अलग से बनाया गया, लॉ से अलग से बनाया गया, हर एक सब्जेक्ट का हर एक चैप्टर वाइज एमसीक्यू बनाया हुआ है। और आपको पीएसयू पेपर मिलने वाला है 40 प्लस, यानी इसमें 40 प्लस रहने वाला है पीएसयू पेपर। पीएसयू पेपर से आपको ये हेल्प होने वाला है कि, कि पीएसयू एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं कितना डीप पर हूँ, क्योंकि क्या होता है कि सी ए, सी एम ए में जो क्वेश्चन आता है वो बहुत डीपली आते हैं, बट ऐसा नहीं है कि पीएसयू में डीपली क्वेश्चन नहीं आता है, बेसिक क्वेश्चन आता है। आपको पीएसयू पेपर देख के आपको आइडिया लग जाएगा। और बहुत बार ऐसा भी देखा जाता है कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहता है डिफरेंट पीएसयू का, वहां से भी क्वेश्चन बहुत मैच करते हैं। तो आप एक Course का प्रिपरेशन कर सकते हैं मेरा वेबसाइट Himanshu Ranjan Classes से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड आपका नेगेटिव मार्किंग मार्क्स भी है 1/4। No answer is marked by the candidate, there will be no penalty for that question. यानी कि आप कोई भी क्वेश्चन लीव कर देते हैं तो उसके लिए कोई भी पेनल्टी नहीं है।
अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड सिलेबस का, आपका सिलेबस क्या रहने वाला है इस एग्जाम में। सबसे पहले बात करते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग का। तो इसमें इंडेस एस, इंडेस और एस का जो बेसिक होता है वो नॉलेज ले लीजिएगा, और साथ ही आप इन सबका नाम पूरा अच्छी तरह से याद करके जाइएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि सिर्फ नाम पूछ देते हैं। अकाउंटिंग प्रोसेस एंड जीएपी का भी गैप का देख लीजिएगा। Accounting of income, expenses, asset, liability, preparation of BRS, rectification entries, disclosure note in annual accounts, cash flow, fund flow, format of preparation final accounts of company, banking operation, transaction accounting, payroll accounting, accounting for share capital transaction, bonus share, right share, ESOP buyback of securities, insurance companies act. ये सब जो अकाउंट्स का पोर्शन है यहाँ से क्वेश्चन आता है पीएसयू में, तो जरूर देखिएगा। और ये इंश्योरेंस का कंपनी है तो एक इंश्योरेंस एक्ट है वो भी आप देख के जाइएगा। अब बात करते हैं कॉस्टिंग का। तो कॉस्टिंग में आपको जो मेन चैप्टर है पहले तो आप बेसिक देख लीजिएगा, कॉस्ट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में क्या डिफरेंट है, संक कॉस्ट क्या होता है, प्राइम कॉस्ट क्या होता है, सारा चीज देख के जाइएगा। उसके बाद अब मटेरियल कॉस्टिंग में आप देख लीजिएगा, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग देख लीजिएगा, मार्जिनल कॉस्टिंग, ये तीन चैप्टर प्लस एक chapter budget and budgetary control, ये चार चैप्टर में से हर एक पीएसयू से क्वेश्चन बनता है, हंड्रेड परसेंट बनता है। तो आप ये चार चैप्टर पूरी तरह से रिवाइज करके जाइएगा। और हर एक सम जो छोटा सम होता है, जैसे मार्जिनल कॉस्टिंग में बात करते हैं, ब्रेक इवन पॉइंट कैसे निकलता है, मार्जिनल ऑफ सेफ्टी कैसे निकलता है, प्रॉफिट कैसे निकलता है, सेल कैसे निकलता है, पीवीआर कैसे निकलता है, कंट्रीब्यूशन कैसे निकलता है, हर एक फॉर्मूला याद करके जाइएगा और प्रैक्टिस करके जाइएगा, तभी आप एग्जाम में सोल्व कर पाइएगा। और सारा का सम भी मेरा कोर्स में ऑलरेडी ऐड किया हुआ है। और साथ में ओवरहेड देख लीजिएगा, लेबर कॉस्टिंग देख लीजिएगा, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग देख लीजिएगा, और एक चीज और देख लीजिएगा स्टैंडर्ड और कॉस्टिंग जो है और ये सब भी देख लीजिएगा, वो आपको मैं पीडीएफ फॉर्मेट में दे दूंगा। स्टैंडर्ड ऑफ कॉस्टिंग का नोट्स मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ। अब बात करते हैं टैक्सेशन में। सबसे पहले टैक्सेशन की बात करें तो टैक्सेशन में आपको ये मार्क्स गलत से लिखा गया है।
इनकम टैक्स की बात करें तो इनकम टैक्स में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पूछा जाएगा। फाइव हेड्स ऑफ इनकम में salary, HP, PGBP, capital gain, IFOS. जैसे कि पीजीबीपी में बात करें तो पीजीबीपी बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है, बट इसमें बात करें तो आपको इंपॉर्टेंट रहने वाला प्रिजम्पटिव टैक्सेशन, 44 एडी, ये सब जो पॉइंट है वो सब अब याद करके जाएगा पीजीबी से। और सैलरी से बात करें तो सैलरी ये तो छोटा चैप्टर है, ये पूरे एक बार रिवीजन कर लीजिएगा तो वो दिमाग में बैठ जाएगा। और एचपी और कैपिटल गेन और, और आईएफओएस। और देख लीजिएगा मैट देख लीजिएगा, एएमटी देख लीजिएगा, पूछ लेते कि मैट कब अप्लीकेबल हुआ था, एएमटी का फुल फॉर्म पूछ लेते, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है बट वो ट्रिकी होता है। डिडक्शन चैप्टर सिक्स से देख लीजिएगा, प्रोविजन टीडीएस देख लीजिएगा, कैपिटेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी यानी कि जो स्लैब रेट है, जो कितना रिबेट अभी चल रहा है, न्यू टैक्स रिजिम में क्या स्लैब रेट है, सारा चीज़ आप देख के जाइएगा। आईसीडीएस देख लीजिएगा, आईसीडीएस का खास करके आप इसका बेसिक के साथ इसका नाम जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा पीएससी में देखा जाता है कि आईसीडीएस का सिर्फ नाम ही पूछते हैं। फाइलिंग ऑफ टीडीएस रिटर्न, जो रिटर्न चैप्टर है वो देख लीजिएगा। एडवांस टैक्स देख लीजिएगा, इंटर, इंटरनेशनल टैक्सेशन देख लीजिएगा, ट्रांसफर प्राइसिंग देख लीजिएगा, डीटीए देख लीजिएगा। ये सब चैप्टर है जो हर एक पीएससी में पूछा जाता है, तो उम्मीद करता हूँ कि इसमें से पूछा जाएगा। और साथ साथ आप यहाँ पर मेंशन नहीं किया हुआ setup and carry forward भी देख लीजिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अब बात कर लेते हैं जीएसटी का। जीएसटी में आप पहला तो आप जीएसटी एक्ट में जो वही बेसिक है, कौन सा आर्टिकल में पावर दिया हुआ है जीएसटी लागू करने का, कौन जीएसटी लागू कर सकता है, जियो भी अमेंडमेंट आता है वो, वो भी देख लीजिएगा। Inter state versus inter state supply देख लीजिएगा, value of taxable supply, time of supply, place of supply, ITC देख लीजिएगा, आईटीसी किस पे अप्लीकेबल अप्लीकेबल है, किस पे अप्लीकेबल नहीं है, सेक्शन 17 है, ये सब देख के जाइएगा। Payment of tax including RCM देख लीजिएगा, payment under GST, GST TDS concept देख लीजिएगा, कितना जीएसटी में टीडीएस काटना पड़ता है और क्या रेट है, क्या उसमें फाइन है, कब तक टीडीएस कटता है जीएसटी में, सारा चीज़ आप देख के जाइएगा। और इसमें रिफंड, रिफंड भी देख लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन चैप्टर देख लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन चैप्टर से क्वेश्चन बन जाता है कि इस कंपनी का इतना टर्नओवर है तो है तो कंपनी एलिजिबल है रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं, ऐसा ऐसा क्वेश्चन आता है पीएससी में। कंपोजिशन स्कीम देख लीजिएगा, आप कस्टम एक्ट भी देख लीजिएगा, कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 देख लीजिएगा, वो आपको मेरा कोर्स में मिल जाएगा सारा एमसीक्यू। अब बात करते हैं, यहाँ पर भी मार्क्स दिया हुआ है, गलती से दिया हुआ है।
ऑडिटिंग की बात करें तो ऑडिटिंग में आपको पहला तो ऑडिटिंग का कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट देख लीजिएगा, कंपनी ऑडिट देख लीजिएगा, one thirty eight, 138 से 148 जो सेक्शन है कंपनी ऑडिट का वो देख लीजिएगा। ऑडिट रिपोर्ट देख लीजिएगा, audit certificate, ledger scrutiny, internal control, technique of audit planning and audit, audit programme, audit process, various type, various audit types देख लीजिएगा। ऑडिट ऑफ पीएसयू, पीएसयू को कैसे ऑडिट किया जाता है वो देख लीजिएगा। इंटरनल ऑडिट, इंटरनल ऑडिट का क्या रेट है, और कॉस्ट ऑडिट, कॉस्ट ऑडिट किसको करना पड़ता है, क्या इसमें जो रेट है, कितना टर्नओवर पर कॉस्ट ऑडिट होता है, कौन सा फॉर्म सबमिट करना पड़ता है कॉस्ट ऑडिट के लिए, सारा चीज़ आप देख लीजिएगा। और आपको ये सारा चीज़ मेरा एमसीक्यू में कवर किया हुआ है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या। फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करें तो पहला तो आप objective scope of financial management यानी कि बेसिक देख लीजिएगा, cost of capital, capital budgeting, एक दो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक पीएसयू में क्वेश्चन यहाँ से बनता है। लिवरेज देख लीजिएगा, capital structure, working capital, working capital management, source of fund, decision, dividend decision, banking and insurance के बारे में देख लीजिएगा, फाइनेंशियल मार्केट और रेशियो एनालिसिस। तो ये सब चैप्टर है फाइनेंशियल असेसमेंट में, तो आप कवर करके जाना ही है। अब बात करते हैं लॉ का। लॉ तीन पार्ट में बटा हुआ है। पहला है कंपनीज एक्ट 2013, इंडस्ट्रियल लॉ और मर्चेंटाइल लॉ। ये टाइपिंग मिस्टेक है। पहले बात करते हैं कंपनीज एक्ट में कौन कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। कंपनीज एक्ट में पहला चैप्टर आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है बेसिक। दूसरा है जो बोर्ड मीटिंग होता है, बोर्ड मीटिंग का एक सेक्शन है और उसमें जो कोरम वगैरह पढ़ने के लिए है वो देख लीजिएगा। तीसरा है डिविडेंड देख लीजिएगा, डिविडेंड चैप्टर। फोर्थ है डायरेक्टर चैप्टर, डायरेक्टर का हर एक सेक्शन आप पढ़ के जाएगा, डायरेक्टर से क्वेश्चन आता ही है। पांचवा है आपका कंपनी ऑडिट, जो ऑलरेडी मैं एक ऑडिट में बता दिया था, कंपनी ऑडिट जो सेक्शन 138 से 148 तक होता है। और, और जो अकाउंट्स का एक चैप्टर, अकाउंट्स करके एक चैप्टर है कंपनी लॉ में, उसमें आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बारे में पढ़ते हैं, सीएसआर के बारे में पढ़ते हैं, वो देख के जाएगा। बहुत सारे पीएस में पूछ, पूछ लेते हैं कि सीएसआर रेट क्या है, कितना टर्नओवर होगा तो कंपनी सीएसआर करना पड़ेगा। तो सारा चीज ये सब चैप्टर देख के जाएगा, हर एक पीएस में क्वेश्चन बनता ही है।
अब बात करते हैं इंडस्ट्रियल लॉ का। इंडस्ट्रियल लॉ में पहले तो आप पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी देख लीजिएगा, पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट देख लीजिएगा, पेमेंट ऑफ बोनस देख लीजिएगा, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट, ये इंश्योरेंस कंपनी है तो ये चैप्टर ये एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी है तो ये पूछेंगे ही। Workman compensation act 1923, employment provident fund, ये इंडस्ट्रियल लॉ का चैप्टर है। अब बात करते हैं मर्चेंटाइल लॉ में। मर्चेंटाइल लॉ में आपको पूछा जाएगा Indian contract act 1872, sales of goods act 1930, negotiable instrument act और general clause act. Indian contract act और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट ये हर एक पीएससी में पूछा जाता है और आगे भी पूछा जाएगा। तो ये चैप्टर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है हर एक पीएसयू के लिए, तो आप भी जरूर करके जाइएगा। और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट तो और करके जाइएगा क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी है तो इसका काम वहां पड़ता ही है। एक और नोट यहाँ पर मैं मेंशन कर दिया हूँ कि the above syllabus is expected and the question in the test may ask from the other topics. ये मैं सिलेबस आप लोग के लिए एक्सपेक्टेड सिलेबस बना के लाया हूँ जो हर एक पीएसयू में पूछा जाता है और इस कंपनी के आधार पर मैं सिलेबस को प्रिपरेशन किया हूँ। तो बट आपको लगता है कि अदर कोई टॉपिक देख के जाए तो वो टॉपिक आप देख के जाइएगा, बट ये टॉपिक जो मेंशन किया हुआ है ये टॉपिक तो आप जरूर करके जाइएगा। आपको एक पीडीएफ मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Exam date की बात करें तो Exam date आपका होने वाला है सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर 2023 में। तो आप इस का प्रिपरेशन में लग जाइए इस सिलेबस के अनुसार, और आपको जो लगता है कि सिलेबस में और कुछ ऐड होना चाहिए उसके अनुसार तो आप ये हंड्रेड मार्क्स का प्रिपरेशन कर सकते हैं। मेरा वेबसाइट Himanshu Ranjan Classes से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आपको Course में मिल जाएगा। सिक्स थाउजेंड प्लस एमसीक्यू है, पीएसयू पेपर है forty five plus, forty five PSU paper है, यानी कि आपको पीएसयू पेपर में आपको छः, पाँच से छः हज़ार क्वेश्चन एमसीक्यू मिलने वाला, जिसमें आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों रहने वाला है। यानी कि टोटल आपके पास एमसीक्यू टेन थाउजेंड प्लस होने वाला है, यानी कि आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कर लेते हैं तो आपका प्रिपरेशन अच्छे होने हो जाएगा हंड्रेड मार्क्स के लिए। और जो हंड्रेड मार्क्स है नॉन टेक्निकल पोर्शन वो आप देख लीजिएगा, तो आप हंड्रेड मार्क्स का प्रिपरेशन कर सकते हैं। मेरा वेबसाइट Himanshu Ranjan Classes है, जिसका प्राइस है फाइव हंड्रेड फिफ्टी वन। तो दोस्तों ये रही United India Insurance Company Limited में जो वैकेंसी आए थे अकाउंट्स फाइनेंस स्पेशलिस्ट के लिए, उसका मैं यहाँ पर एक्सपेक्टेड सिलेबस डिस्कस किया, Paper pattern डिस्कस किया, Exam date डिस्कस किया। तो आपको ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि वो भी एग्जाम दे रहे होंगे तो ज़रूर उनके साथ शेयर कर दीजिएगा, उनका भी कुछ भला हो जाएगा।
और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए वैकेंसी और Paper pattern वीडियो के साथ। Thank you.